हेलमेट में क्या नहीं पहनता है तुम लोग? आप बिना हेलमेट के चलेगा तुम लोग?
पुलिस अधिकारी चाह लें तो इलाके में अपराध पर अंकुश लगना तय है। अपराधी पुलिस की सुस्ती का फ़ायदा उठाते हैं, पर जब एक पुलिस अधिकारी ने खुद ही छापेमारी से लेकर सड़क पर सर्चिंग का गहन अभियान चलाया तो अपराधी खौफ में आ गए। जी हाँ, पिछले कई महीनों से भोजपुर में अपराध थमने का नाम नहीं ले रहा था। लगातार हत्या, बम से अटैक से लेकर चाकूबाजी से परेशान इस जिला में जब एक तेज तर्रार पुलिस अधिकारी को एसपी का जिम्मा दिया गया तो लोगों को राहत मिलनी शुरू हो गई। अपराध जैसे शब्द पर विराम लगना शुरू हो गया। भोजपुर में जब भोजपुरी बोलने वाले राकेश दुबे ने कमान संभाली और अपराधियों के खिलाफ मोर्चा खोला तो जिले में पुलिसिंग के तरह तरह के प्रयोग होना शुरू हो गया। चीता मोबाइल के गठन से लेकर वांटेड अपराधियों की गिरफ्तारी के लिए जब राकेश दुबे ने खुद ही कमर कस ली तो बेलगाम अपराध और अपराधी पलायन करना शुरू कर दिया। आज आपको दिखा रहे हैं कि कैसे भोजपुर के एसपी ने देर रात सिविल ड्रेस में अपने कई अधिकारियों के साथ भोजपुर की सड़कों पर निकलकर छापेमारी अभियान में हिस्सा लिया। राकेश दुबे ने खुद ही देर रात सड़क पर घूम रहे संदिग्धों की जाँच की और कई जगह आपत्तिजनक सामानों को बरामद किया। भोजपुर एसपी राकेश दुबे ने जब छापेमारी अभियान चलाया तो भोजपुर जिले को कई बड़ी उपलब्धियाँ हासिल हुई। इस अभियान में कुल 107 वांछितों को विभिन्न कांडों के तहत गिरफ्तार किया गया। इस छापेमारी में कई इलाकों से एक देसी राइफल, आठ मोबाइल, अड़सठ ग्राम हीरोइन 119 लीटर महुआ शराब 28 लीटर विदेशी शराब सहित एक अगवा को भी छुड़ाया गया। भोजपुर एसपी की इस तरह की कार्रवाई को देखते हुए जिले में अपराधियों के बीच हड़कंप मच गया। वहीं अब तक सुस्त पुलिस भी एक्टिव दिखने लगी है। भोजपुर एसपी राकेश दुबे ने बताया कि वह लगातार इस तरह का अभियान चलाएँगे ताकि भोजपुर जिले से अपराध का खात्मा हो सके।
हाँ, एक विशेष अभियान चलाया गया था रात्रि में और जहाँ हमारे जिला के सभी पुलिसकर्मी रेड, छापामारी, चेकिंग, वांछित अपराधियों और ये सब पर अभियान चला, जिसके तहत करीब 107 अपराधी पकड़ाए जो विभिन्न कांडों में वांछित थे और कुछ आर्म्स एम्यूनिशंस भी रिकवर हुई है।
यह एक मिसाल है कि एक पुलिस अधिकारी की सक्रियता से अब लोग चैन की सांस ले रहे हैं तो अपराधियों की सांस अटक गई है। खुलासा के लिए भोजपुर से मनीष कुमार सिंह की ये खास रिपोर्ट।